नमस्कार, मैं हूं राखी जैन और आपका स्वागत करती हूं satta sangram में राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी के साथ। लोकसभा चुनाव के लिए भाजपा का चुनावी घोषणा पत्र आ गया है। इसमें देश की आजादी के पचहत्तर साल पूरे होने पर फोकस करते हुए पचहत्तर संकल्पों को रखा गया है। दावा किया गया है कि इसे छह करोड़ लोगों की मदद से तैयार किया गया। इसे संकल्पित भारत सशक्त भारत नाम दिया गया। वहीं भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र पर congress ने निशाना साधते हुए कहा कि bjp का संकल्प पत्र झूठ का गुब्बारा है और ये संकल्प पत्र नहीं झांसा पत्र है। चलिए, ये तो चुनावी रार है जो चलती रहेगी। हम अनिल जी से जानते हैं कि उन्होंने भाजपा का घोषणा पत्र आज देखा, उसको देख के उनको क्या लगता है। अनिल जी, आप क्या कहेंगे भाजपा का जो आज घोषणा पत्र आया उसके ऊपर?
देखिए, पहले घोषणा पत्र जब होते थे तो ऐसा माना जाता था कि जो सरकार में आने के बाद करना चाहते हैं, करने में सक्षम समझते हैं अपने आप को, करेंगे ही, वो बातें घोषणा पत्र में होती थी पहले।
जी।
अब पिछले तीन चार चुनावों से हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके लफाजी भी बढ़ रही है, सपने दिखाने की बातें भी बढ़ रही हैं, लोग लुभावन बनाने की कोशिश ज़्यादा होती जा रही है और वोट बटोरने के उद्देश्य से कि हम ऐसा सपना दिखाएं कि लोग उस सपने के झांसे में आ जाएं।
जी।
तो और ये मतदाता को मैं तो कई चीज़ें प्रलोभन मानता हूँ।
जी।
जैसे आपने जेब में मतदाता के पैसे पहुँचाओगे, बैंक खाते में पैसे पहुँचाओगे, चाहे congress का चाहे bjp, ये मुफ्त में क्यों किसी को दे रहे हो?
जी जी बिल्कुल।
रोजगार दो, हाथ को काम दो, इन्वेस्टमेंट कराओ, कृषि कृषि को का रकबा बढ़ाने के लिए काम करो, वहाँ पर लोन दो, सब बातें करो। लेकिन ये जो जेब में ले आके पैसे डाल दोगे, इससे एक तो टैक्स पेयर बहुत चिढ़ने लगा है।
जी, जी।
अभी लोगों को पता नहीं लग रहा रिएक्शन, लेकिन जो टैक्स देकर आता है आदमी, उसको इस देश में कोई सुविधा नहीं है।
हम्म
इस देश में सारी सुविधा जो टैक्स नहीं देता उसको है। और इस बात का फ्रस्ट्रेशन पैदा होने लग गया टैक्स देने वालों में। और टैक्स पेयर जो है वो टैक्स भी देता है और टैक्स के जो डिपार्टमेंट हैं उनकी चार बातें भी सुनता है, उनके छापे भी उसी पे पड़ते हैं, उनके प्रति जवाबदेही भी उसकी होती है। और ये भी नहीं कि कोई रेल में एक बर्थ भी मिल जाए टैक्स पेयर को अलग से रिजर्व होके, तो टैक्स पेयर को कोई देश में फ़ायदा नहीं।
जी
तो ये फ्रस्ट्रेशन आ गया हम टैक्स चुकाएं और आप हमारे से जेब से लेकर के उसकी जेब में डाल दो जिससे आपको वोट चाहिए, जिसको आप लुभाना चाहते हो। चाहे congress करे चाहे bjp, देश में ये प्रवृत्ति सोच बढ़ती जा रही है। और दोनों पॉलिटिकल पार्टियां जो बड़ी देश की इस वक्त हैं, इस होड़ाहोड़ में लगी हुई हैं कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वोट के लिए रिश्वत दी जा सके।
जी, बिल्कुल सही बात है।
मैं इसको वोट के लिए रिश्वत कहता हूँ, मेरी परिभाषा ही है।
तो अनिल जी, आपको नहीं लगता कि जो वाकई जो मतदाता है, जो आम पब्लिक है, उसका भी एक जो रुझान पहले होता था, घोषणा पत्र आएगा, देखें कौन सी पार्टी क्या घोषणा करती है, उसमें उसका रुझान ही नहीं रह गया। उसे पता है ये सिर्फ चुनावी लफाजी है, बातें होंगी, पूरी होंगी या नहीं, कोई रिपोर्ट कार्ड तो बनता नहीं है कि जब आप दोबारा वोट मांगने जाएं तो उस पार्टी से पूछा जाए कि आपने ये घोषणा पत्र पिछले चुनाव में दिया था, आपकी हमने सरकार बनवाई, अब हमें बताएं कि इसमें से कौन से वादे पूरे हुए, कौन से नहीं हुए।
देखिए, ये राजनीतिक दलों की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल है। अगर उनकी साख गिरती जा रही है, उनकी वाणी पर, उनके लिखे हुए शब्द पर लोग भरोसा नहीं कर रहे हैं, तो ये राजनीतिक दलों को इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए, अपने आप के भीतर झांक के देखना चाहिए कि हमारा क्या ऐसा कार्य है इसकी वजह से जनता के बीच हम विश्वास खोते जा रहे हैं।
जी
अब कोई घोषणा पत्र देख के वोट दे रहे हो, देश में ऐसा होता भी कम है और चर्चा के विषय होते हैं घोषणा पत्र टीवी पे, अखबारों में और बुद्धिजीवियों की बहस में, गोष्ठियों में, इनमें सब में।
जी जी
आज जो भाजपा का घोषणा पत्र आया उसमें किसानों पर बहुत एम्फेसिस दिया गया, क्योंकि देश में सत्तर अस्सी परसेंट के बीच में किसान वोट हैं और किसानों की माली हालत इतनी ख़राब होती जा रही दिन पे दिन कि उनको भरोसा दिलाए बिना कोई भी पार्टी सत्ता में आने की सोच भी नहीं सकती।
जी।
तो छः हज़ार रुपये सालाना जो देने की बात थी वो पहले दो हेक्टेयर ज़मीन तक के लोगों के लिए थी, अब उसको हर किसान के लिए कर दिया गया। किसानों के लिए पेंशन, एक सम्मान निधि के साथ साथ पेंशन भी, एक उम्र के बाद किसान को पेंशन मिलेगी।
जी।
अभी केवल पेंशन को मिलती है जो मजदूर हैं और जो संगठित मजदूर हैं, असंगठित मजदूर को भी नहीं मिलती। तो अब ये धीरे धीरे करके साठ साल की उम्र के बाद के लोगों के लिए, जैसे व्यापारियों के लिए बोला गया आज कि छोटे व्यापारियों को, छोटे व्यापारी परिभाषा क्या होगी, फिर छोटे व्यापारी जब होंगे उनको साठ साल की उम्र के बाद क्या दुकान पे बैठेंगे तो भी पेंशन मिलेगी या दुकान पे नहीं बैठेंगे तो मिलेगी, ठीक है ना।
छोटे दुकानदार हैं, हाँ जी। जी। जी।
अब वो तो व्यापारी होता है, वो तो अस्सी साल की उम्र तक बैठता है दुकान पे, सरकारी कर्मचारी होता है साठ साल में रिटायर हो जाता है और पेंशन शुरू हो जाती है, और भले दूसरा काम भी करता रहे
जी बिल्कुल। कुछ लोग तो क्या कहते हैं, बल्कि नौकरी के बाद कुछ अपना काम शुरू करते हैं साठ साल की उम्र के बाद, जिससे अपना खाली समय व्यतीत कर सकें।
जी, व्यतीत कर सकें। हाँ जी जी।
परिभाषा क्या है ये वाकई बाद में पता चलेगी सारी चीजें।
और किस किस को क्या क्या देते रहोगे आप, देते ही रहो, खजाना खाली होता रहेगा, विकास नहीं हो पाएगा, सड़कें नहीं बन पाएंगी, नहरें नहीं बन पाएंगी, रोशनी नहीं पहुंच पाएगी, जो सारे बेहद ज़रूरी काम है वो रुक जाएंगे अगर आप इस तरह पैसे बांटते रहेंगे।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
चुनाव जीत कर बांटने की बात जो आज कर रहे हो उसको अगर एग्जीक्यूट करोगे तो।
जी।
तो इसलिए मैं समझता हूं कि घोषणा पत्र में, हालांकि अब भाजपा ने जो आज स्पष्ट बातें की, एक तो तीन तलाक के खिलाफ कानून उनका शुरू से स्टैंड है, मुस्लिम समाज के प्रति उन्होंने एक स्टैंड लिया हुआ है, उस स्टैंड से क्योंकि भाजपा को मुस्लिम वोट नहीं मिलता नहीं मिलता तो ये स्ट्रेटेजिकल बात भी है, और मुस्लिम महिलाओं के साथ सामाजिक न्याय मिले, नैसर्गिक न्याय मिले उन्हें, इसलिए तीन तलाक पर कानून की बात, पैरिटी पे, समानता के व्यवहार के लिए संविधान में समानता का मूल अधिकार हमें दिया गया है अनुच्छेद चौदह में, तो ये उसके अनुसरण में ये बात है कि तीन तलाक अगर महिला भी को दिया जा सकता है तो पुरुष को भी दिया जाए, तो ये पुरुष के पास अधिकार है तो महिला के पास भी होना चाहिए, तो ये नहीं होना चाहिए किसी के पास भी, तो इसलिए ये एक स्टैंड लिया गया।
जी। जी। जी।
इससे मुसलमानों के भीतर जो महिलाओं का वोट है, अब वो कितनी तो टीवी देखती हैं, कितनी अखबार पढ़ती हैं, कितनी ये बात उन तक पहुंच पाएगी अलग बात है, लेकिन जो हिंदू चेहरे हैं, हिंदूवाद है जो भाजपा की जड़ में है, जो जनसंघ की जड़ में था, उनके जो पोषक लोग हैं, आर एस एस है, संघ है, और संघनिष्ठ लोग हैं, संघ से ज़्यादा शिक्षित दीक्षित और सुसंस्कृत लोग हैं, उनको तसल्ली मिलती है इस बात से। तो मोदी जी की सरकार के आखिरी दो साल में थोड़ा थोड़ा संघ के लोगों को, खासतौर पे जम्मू कश्मीर में जब महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बनाई उन्होंने, तो थोड़ा असंतोष होने लगा था कि हम इस तरह के लोग नहीं थे, ये क्या हो गया।
जी जी।
तो अब धीरे धीरे सर्जिकल स्ट्राइक हुई, महबूबा मुफ्ती को छोड़ा उन्होंने, ये सब करने लगे, तो धीरे धीरे करके वापस उस संघ के संघनिष्ठ लोगों की तरफ लौटने लगे या संघनिष्ठ लोगों का विश्वास उनके प्रति लौटने लगा। तो वो जो तीन तलाक वाला मामला है उनको संतुष्ट करेगा।
जी।
कॉमन सिविल कोड, <clears throat> अभी कॉमन सिविल कोड आज चालीस साल से कह रही है bjp और जनसंघ।
जी।
आप पूर्ण बहुमत में कोशिश करते की नहीं, अब फिर एक कॉमन सिविल कोड, क्योंकि इससे बहुत बड़ा वर्ग है देश में ऐसा जो इस बात को मानता है कि हिंदुओं के लिए अलग कानून, मुसलमानों के लिए अलग कानून नहीं होना चाहिए, ईसाइयों के लिए अलग कानून नहीं होना चाहिए, किसी के लिए नहीं होना चाहिए।
जी
देश में सिविल कोड कॉमन होनी चाहिए।
जी।
हालांकि ये बहुत आसान नहीं है कॉमन सिविल कोड लागू करना, बिल्कुल दुधाई तलवार पर चलने जैसा होगा इस देश में, लेकिन ये एक वादा किया गया है, इसमें कोई दो राय नहीं। इस वादे से हिंदूवादी लोग संतुष्ट होंगे, उनके मन को तसल्ली मिलेगी कि मोदी जी वापस उस रास्ते पे आ रहे हैं।
जी।
चार साल में पाँच साल में जिसमें नहीं चले उधर भी सोच रहे हैं।
तो ऐसा ही एक बात वो भी है कि संविधान के दायरे में रहकर हम राम मंदिर बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। एक बार फिर ये घोषणा पत्र में भाजपा ने अपनी उल्लेख किया है।
अब संविधान के दायरे की बात तो अब करने लगे, पहले तो कौन सा संविधान दायरा था, जब ईंट पुजवा रहे थे, जब बाबरी मस्जिद का विध्वंस किया तो कोई संविधान का दायरा नहीं था।
जी जी जी
क्योंकि अब ये सत्ता का स्वाद चख लिया, मालूम पड़ गया सत्ता में रहते हुए संविधान का दायरा क्या चीज़ होता है।
जी।
तो अब संविधान के दायरे में रह के उसकी बात करने लगे हैं। तो संविधान के दायरे में रह करके राम मंदिर बनाने की कोशिश करना, तो क्या सुप्रीम कोर्ट जब जो फैसला देगा उसके अकॉर्डिंगली बात होगी।
जी।
मान लो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं बन सकता तो फिर क्या कर लेंगे, दायरे में रहकर तो बन ही नहीं सकता, फिर फिर दायरा तोड़ के बनाना पड़ेगा इनको।
जी
तो अभी तो दायरे में रह के राम मंदिर बनाने की बात है, क्योंकि राम मंदिर का जिक्र नहीं करते तो इनका जो कोर वोटर है ना वो हिल जाता,
नहीं तो एक तरह से वही बात आपने जो बस जी मैं वही कहना चाह रही थी, बिल्कुल मैं यही आपसे कहना चाह रही थी। उनको कहीं ना कहीं इन्हें राजी रखना है कि हमारा ध्यान उस तरफ है, हम कोशिश करेंगे, हम उस बात को भूले नहीं है, उस पर कायम है हम अभी तक।
कायम है उस पर। हमने ईंट पुजवाई थी, हमने सब पूरे देश में यात्रा निकाली और हमने कार सेवा की, सब किया, तो हम उस रास्ते से डिगे नहीं है, ये भरोसा दिलाने के लिए कहा गया है।
जी जी जी। एक राष्ट्रीय व्यापार आयोग बनाने की भी बात कही है आ, अपने घोषणा पत्र भाजपा ने।
और अभी ये मैं तो समझ नहीं पाया कि क्या बनेगा राष्ट्रीय व्यापार आयोग। व्यापारियों की कोई समस्याओं को एड्रेस करेगा, व्यापारियों के लिए नए कानून बनाने की बात करेगा, पुराने कानून को हटाना है, संशोधित करना उसकी बात करेगा, क्या करेगा राष्ट्रीय व्यापार आयोग, इसका भी कोई खुलासा मेरे को हुआ नहीं है। तो अब वो व्यापारियों के मन को तसल्ली देने के लिए, क्योंकि इस वक्त मंदी का बेहद खराब माहौल है, ऐसी ज़बरदस्त मंदी आई हुई है, बाजार में पैसा नहीं है, छोटे व्यापारी पिसते जा रहे हैं, लोग ब्याज नहीं चुका पा रहे, लोग कर्जा नहीं दे रहे, लोग कर्जा नहीं ले पा रहे, बैंक कर्जा नहीं दे रहा, बैंक भी पीछे हट रहा कर्जा देने से, और डूबती जा रही है संस्थाएं, व्यापारिक संस्थाएं।
जी।
जी एस टी के आने के बाद जो माहौल बना है, नोटबंदी के बाद जो माहौल बना है, और विभिन्न कारणों से जो माहौल बना है, उसको मैं जी एस टी और नोटबंदी नहीं कहता, और भी कारण होंगे। एक अविश्वास पनप गया है, छोटे व्यापारियों को कहीं से कर्जा नहीं मिल रहा, कहीं से लोन नहीं मिल रहा, बैंक से नहीं मिल रहा, बाजार में आपस में नहीं मिल रहा, ब्याज नहीं चुका पा रहे, फ्लैट उधार के बदले में फ्लैट दे रहे हैं ये बिल्डर कि हमारे चार फ्लैट ले लो, आपकी कर्जा नहीं चुका पा रहे तो छः फ्लैट ले लो।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो ये हालात जो बिगड़े हैं दो साल में, तो एक तसल्ली बख्श बात करने की कोशिश की गई है कि एक व्यापारी आयोग बनाएंगे। क्या आयोग होगा, क्या उसका मोडस ऑपरेंडी होगा, क्या कोर एरिया होगा उसका, अब ये सब बातें खुलासा होंगी धीरे धीरे।
जी
और जैसी मंदी है वो क्यों मंदी है, और जो कॉरपोरेट जगत में कानून बन रहे हैं, नए नए फार्म आ रहे हैं भरने के लिए, उन फार्मों के जरिए किस तरह गला पकड़ा जा रहा है छोटे व्यापारियों का, छोटे उद्यमियों का, छोटी कंपनियों का, इस सबको जब तक एड्रेस नहीं किया जाएगा समाज का माहौल नहीं सुधर सकता, आर्थिक मंदी खत्म नहीं हो सकती।
जी
आर्थिक मंदी खत्म नहीं होगी तो इन्वेस्टमेंट के प्रति रुझान नहीं बढ़ेगा लोगों का, इन्वेस्टमेंट के प्रति रुझान नहीं होगा, डिमोटिवेशन रहेगा, तो इन्वेस्टमेंट खत्म होता जाएगा, कम होता जाएगा, नया नहीं आएगा, बेरोजगारी फैलेगी, और जो रोजगार पैदा करके सरकार की तरफ मदद करता है प्राइवेट सेक्टर, वो हाथ पीछे खींच लेगा।
जी जी अनिल जी, दोनों घोषणा पत्र दोनों प्रमुख पार्टियों के हमारे सामने हैं। अभी कुछ समय पहले congress ने दिया था, आज भाजपा का आया। दोनों का थोड़ा कहीं तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो क्या कहेंगे इस पर आप?
देखिए, ये घोषणा पत्र राष्ट्रवाद की बात ज़्यादा कर रहा है। अब ये कह रहे हैं हम सेना को खुला फ्री हैंड देंगे।
जी।
कौन सरकार कह सकती है, कौन पार्टी कह सकती है हम फ्री हैंड नहीं देंगे,
कोई मना नहीं कर सकती, कोई नहीं कर सकती।
कौन कह सकता है? पर इन्होंने कहकर ये ऐसा प्रदर्शित किया है कि सामने वाले नहीं कह रहे, इसका मतलब वो नहीं देंगे, ठीक है ना।
जी।
तो ये भारत के लोगों की पाकिस्तान के प्रति नफरत या पाकिस्तान के प्रति वितृष्णा के भाव को भी एनकैश करने की कोशिश वाला घोषणा पत्र है, एक बात। दूसरा, घोषणा चूंकि सरकार में बैठे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, तो उनको पता है कि पैसा कहाँ से आएगा, कहाँ जाएगा, कितना आएगा, तो वो कितने लाख करोड़ ऐसे देंगे, कितने लाख करोड़ ऐसे देंगे, ये सब बातें कर लेना आसान है। जब करने का वक्त आएगा तब वास्तव में कसौटी पर कसा जाएगा ये घोषणा पत्र।
जी।
कुल मिलाकर भाजपा का घोषणा पत्र राष्ट्रवाद की पुरानी अवधारणा, हिंदूवाद और नाराज हुए व्यापारियों को खुश करने की कोशिश और किसानों को राहत देने की का वचन देने की कोशिश है। और इसमें पाकिस्तान के प्रति भारतीयों के मन में जो एक नफरत या गुस्सा है उसको भुनाने की कोशिश भी है।
जी
congress में रोजगार पर बात ज़्यादा है, न्यूनतम आय की गारंटी है, प्रति माह एक मिनिमम पैसा हर आदमी को मिले इसकी कोशिश है, वो ज़िंदगी की दशा को सुधारने की कोशिश है और ज़िंदगी दशा को सुधारने की दिशा में उनका ध्यान है।
जी जी।
और चूंकि वो उस तरह के राष्ट्रवादी, उस तरह के पाकिस्तान विरोधी है नहीं, मुस्लिम विरोधी है नहीं, इसलिए वो ऐसी बातें नहीं कर सकते थे जैसी बातें भाजपा ने की।
जी,
तो भाजपा ने जानबूझ के वो सब बातें की है जो congress कर ही नहीं सकती, बल्कि इनके करने के बाद हो सकता है congress पलटवार करके इनको कटघरे में खड़ा करने की कोशिश करे और ऐसा करते ही congress खुद कटघरे में खड़ी हो जाएगी हिंदू समाज के आगे।
जी।
जी।